चलिए यहाँ पर बात करेंगे मलेशिया वर्सेस कनाडा के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा, इनके अलावा सऊदी अरबिया वर्सेस कंबोडिया के बीच मुकाबला भी कवर करेंगे। तो मेरे भाई कुल मिलाकर देखा जाए तो कनाडा टीम का जो स्क्वाड ये अनाउंस हो चुका है, मलेशिया एक मुकाबला ऑलरेडी खेल चुका है, तो उनका स्क्वाड देखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो मेरे भाई हमारे यूजर्स ने हांगकांग वर्सेस मलेशिया आज सुबह जो खेला गया वहां पर हमारे यूजर्स ने वन साइडेड विन किया वीडियो एनालिसिस से। इनके अलावा दोस्तों पाकिस्तान वोमेन डोमेस्टिक का कल का मुकाबला हम लोगों के लिए काफ़ी शानदार रहा। यहाँ पर देख सकते हो वन साइडेड विन किए, एक्सपेरिमेंट नहीं होता तो जो भी जीएल था सारा का सारा अपने फैमिली का ही होता। आज पाकिस्तान डोमेस्टिक का फाइनल था लेकिन वो बारिश की वजह से नहीं हुआ, काफ़ी बुरा लगा क्योंकि मेहनत हम लोग किए थे और आखिरकार मैच ओवेंडेड करार कर दिया गया। तो मेरे भाई ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे, डिटेल में जानेंगे मलेशिया और कनाडा में से कौन सी टीम स्ट्रोंग है। लोग मलेशिया को फेवरेट मान रहे हैं। तो मेरे भाई कनाडा की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग है। रिसेंटली देखोगे आईसीसी रैंकिंग भी हम लोग देखेंगे और एक हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देखेंगे ताकि कहीं भी डाउट नहीं रहेगा। अगर यदि खुदा ना खास्ता मैं मॉर्निंग में ना भी उठ पाऊँ तो वीडियो जो देखेगा वो हार नहीं पाएगा, इतना रखना। लेकिन मैं फाइनल अपडेट देने का पूरा प्रयास करूंगा। तो सबसे पहले क्या करो, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो क्योंकि वहां पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing 11, यानी कि शानदार से शानदार, बेहतर से बेहतर टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है सारा कुछ टेलीग्राम पे ही तो मैं देता हूं। तो मेरे भाई जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देख रहे होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे मोर दिखेगा, मोर में क्लिक करोगे तो बड़ा दिखेगा, ये ब्लू कलर में टेलीग्राम चैनल का लिंक है सौरभ सामाजिक चौरासी, इस पर क्लिक कर देना है। या फिर इससे भी आसान है मेरे भाई, कमेंट पे क्लिक करना है। जैसे कमेंट पे क्लिक करोगे फर्स्ट कमेंट पे, टॉप कमेंट पे, शुरू के कमेंट पे जो मान लो सौरभ सामाजिक चौरासी ब्लू कलर में दिखेगा, इसको क्लिक करना है। तो मेरे भाई डिस्क्रिप्शन के लिंक हो चाहे कमेंट का लिंक हो, वहां पे क्लिक करने के बाद यहां पर आओगे पचपन के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेगा। यहीं पे आपको हर मैच का फ्री में अपडेट मिलेगा, वो भी प्रॉफिटेबल। तो मेरे भाई चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखो साद बिन जफर जो है ये करने वाले हैं अपने टीम की कैप्टनसी है। तो एक बढ़िया ऑलराउंडर, गेंदबाजी के लिए ज़्यादातर जाने जाते, स्पिन गेंदबाजी करता है। इनके अलावा ए जॉनसन, चलो सारा का नाम लेके फायदा नहीं, तो इतने का यहाँ पर स्क्वाड है। स्क्वाड काफ़ी बड़ा है तो काफ़ी दिलचस्प होगा, कौन से प्लेइंग इलेवन का हिस्सा होता है प्लेयर, कौन सा नहीं होता है। अब समझो दोनों टीमों में स्ट्रॉन्ग कौन सी टीम है, यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना है। कनाडा का आईसीसी रैंकिंग है बीस, तो यहीं मलेशिया का आईसीसी रैंकिंग है पच्चीस। तो यहाँ से तो आपको लग रहा होगा कनाडा स्ट्रॉन्ग है, हाँ लगना भी चाहिए, लेकिन रुको, तो मेरे भाई आईसीसी रैंकिंग तो कनाडा को स्ट्रॉन्ग बता रहा है, लेकिन हेड टू हेड दोनों के बीच जब लास्ट मुकाबला 2017 में खेला गया, यहाँ पर आप खुद देखो मलेशिया ने विन कर गया। तो भाई कैसे मानोगे कि कनाडा स्ट्रॉन्ग है? लेकिन अभी और रुको, यहाँ पर कनाडा के ये स्कोर कार्ड है, यहाँ पर देख सकते हो एन डूटा ने तीस मारा जो कि उच्चतम रहा। मलेशिया की गेंदबाजी में लगभग सारे ने एक एक विकेटें ले गए, लेकिन किया हायत दुरानी दो विकेटें और भी सिंह दो विकेटें ले गए, यानी स्पिनर को कहीं ना कहीं ज़्यादा मदद तो है। मलेशिया के बल्लेबाजी में ए अरुद्दीन खेला था अड़तालीस, अहमद फैज अभी भी है, काफ़ी अनुभव है, अनुभव की कमी नहीं है इनके पास। तो इस प्रकार से रहा, एक दो विकेटें जो लिया, निखिल डूटा दो विकेटें ले गए, नीतीश कुमार एक विकेट ले गए थे, इनके अलावा जुनैद सिद्दीकी यहाँ से एक विकेट, तो ये रहा था। तो मेरे भाई कनाडा का लास्ट मैच देखोगे तो ओमान के खिलाफ खेला और कनाडा नो विकेट से विन कर जाता है। भाई दिलचस्प मुकाबला होने की उम्मीद है। अब स्ट्रोंग नहीं मान सकते हो, कागज पे कनाडा थोड़ा सा स्ट्रोंग दिखता है, लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड पे मलेशिया आगे आ जाता है। तो ओमान के खिलाफ कनाडा का गेंदबाजी में देखो जे गोर्डन चार विकेटें, एस बिन जफर ने भी चार विकेटें तीन मेडन के साथ, और निखिल डूटा को भी एक विकेट मिला था दो मेडन के साथ। बल्लेबाजी टॉप थ्री ने यहाँ पर फिनिश कर दिया। यही मेरे भाई मलेशिया का देखा जो आज ही मुकाबला खेला, ये तो सारे के जहन पे होगा, लेकिन एक बार देख लो। सरबिन मुनियांडी 125, लेकिन इनका रिसेंटली रिकॉर्ड देखो बहुत खराब चल रहा था, लेकिन इस मुकाबले इन्होंने 125। वीसी कैप्टन वीसी का तगड़ा चॉइस होना चाहिए। सैयद अजीज, मैंने बोला था विकेट कीपिंग नहीं करेगा तो गेंदबाजी भी करेगा, और सेम ऐसा ही किया। अहमद फैज काफ़ी टेक्निकल बल्लेबाज है, शानदार टाइम आने में पार्ट टाइम गेंदबाजी भी, लेकिन गेंदबाजी इंटरनेशनल में ये कम करता है, लेकिन बल्लेबाजी खुल के करता है। मोहम्मद आमिर अजीम बाएं हाथ का स्पिन गेंदबाज है, साथ में बल्लेबाजी थोड़ा सा ताबड़तोड़ करता है। क्या इस मुकाबले इन्होंने गेंदबाजी किया? तो बिल्कुल नहीं किया। सरबिन मुनियंडी तीन ओवर डाले, भी सिंह यहाँ पर सात ओवर एक विकेट लेके, के हायत को भी एक विकेट मिला, और सैयद अजीज भैया दस ओवर डाल गए। विजय यूनी जो मैंने वीसी के लिए बता तीन विकेटें भी ले गए। मोहम्मद वफीक पहले गेंदबाजी में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, डेथ में डालता विकेट टू विकेट, और बोल्ड के चांस इनके गेंद पे बहुत ज़्यादा रहता है। तो मेरे भाई अब ज़्यादा कुछ देखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, ज़रूरत है वो है कॉम्बिनेशन। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कोई जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। यहाँ पर ध्यान से देखो, ये टीम पहले देख लो, ये टीम आप लोगों ने देख लिया। अब यहाँ पर दिक्कतें क्या है, पहले बल्लेबाजी मलेशिया करेगा तो यहाँ से ए फैज को पिक करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब किनके जगह पिक करोगे ये मैं बोल नहीं सकता, लेकिन बोलूँगा। अब यहाँ पर देखो ऑलराउंडर सेक्शन में, ऑलराउंडर सेक्शन लगभग जो मुझे बेहतर लगा मैंने पिक किया। गेंदबाजी सेक्शन में देखो कि हायत दुरानी, देखो बल्लेबाजी मिलने पे तीस से पैंतीस ये बल्लेबाजी से कर देता है, हालांकि इनकी बल्लेबाजी नहीं है, लेकिन लेग इनके अलावा दोस्तों क्या हयात दुरानी गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करता है। एन डूटा को पिक किया हूँ, है गेंदबाजी में लेकिन बढ़िया ऑलराउंडर है, कैप्टन भी दे सकते हो। पहले गेंदबाजी में जे गोर्डन का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, फास्ट गेंदबाजी करता है बहुत बढ़िया। सिलेक्शन बेसिस पे मत जाना कि सात परसेंट सिलेक्शन है, सिलेक्शन बेसिस पे टीम कभी नहीं बनती मेरे भाई, रिस्क लो, बड़ा रिस्क लो। लेकिन हाँ जो बेहतर है, जैसे जे गोर्डन मुझे बेहतर लग रहा है, सात परसेंट सिलेक्शन हो चाहे सत्तर परसेंट सिलेक्शन हो, मैं पिक करूंगा। अब यहाँ से विजय यूनी पिक तो करना, ये भी एक बढ़िया ऑलराउंडर है, बल्लेबाजी मिलने पे बल्लेबाजी, इनसे पहले वाले मैच में इनका शतक है ओडीआई में, साथ में गेंदबाजी भी करता है। एम जरबानी डेथ का बेस्ट गेंदबाज है, पहले गेंदबाजी में ज़्यादा असरदार रहेगा, हालांकि सेकंड गेंदबाजी में भी इन्होंने असरदार दिखाया। अब यहाँ से एक चीज़ देखो, एम जुरबानी पहले गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट और मलेशिया पहले बल्लेबाजी में अहमद फैज इंपॉर्टेंट, यहाँ तक सही है कि हयात दुरानी दस ओवर करेगा, साथ में बल्लेबाजी भी आता है, तब किनके जगह पिक करोगे सोच रहे हैं। अब यहाँ पर प्रगत सिंह कई बार गेंदबाजी भी कर जाता है, कई बार गेंदबाजी नहीं करता है, बल्लेबाजी में ओपन आता है। डी हेलियर की बात करें, अंत पे आके हार्ड हिटिंग तो थोड़ा बहुत करता है, साथ में गेंदबाज बढ़िया। इस बिन जफर कुछ मुकाबले में थोड़ा कम गेंदबाजी भी किया है, तो अब किनको ड्रॉप करोगे? तो देखो यहाँ से ड्रॉप करने के लायक देखो जे गोर्डन यहाँ से ड्रॉप अभी फिलहाल, डी हेलियर को यहाँ से, एस बिन जफर को। ये जो टीम देख रहे हो ना, इतना में से हमें नहीं लगता किन्हीं को ड्रॉप करना चाहिए। हालांकि मोहम्मद आमिर अजीम लास्ट मुकाबले में गेंदबाजी ये नहीं किया, लेकिन गेंदबाजी कर सकता है, याद रखना। तो ये आपको देखना होगा। एक यहाँ से बल्लेबाजी सेक्शन में अहमद फैज का ऑप्शन है, इनके अलावे डी हेलियर हेलीगर का ऑप्शन है दो, इस जफर कैप्टन साहब का ऑप्शन है तीन, और यहाँ से कि हयात दुरानी चार और एक एम जरबानी पाँच। तो अब ये पाँच में से तीन पिक करना, आप किन के साथ जाओगे? लेकिन मुझे जो बेहतर लगा मैंने यहाँ पर कर दिखाया। क्या कर दिखाया ये टीम देख सकते हो। तो फिलहाल के लिए अब ये टीम सेव करके रखो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Teligram channel domestic playing 11 पे। तो आशा करते हैं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए। आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो, यह मुकाबला हम लोगों के लिए अल्ट्रा क्लीन स्वीप जाए। मिलकर पैसा छापे कमाएं और खेलते रहे हमेशा Domestic Playing11 के साथ।